बेटू को इनाया दीदी से मिला देते हैं काफी टाइम हो गया है और हम सब लोग भी साथ में मिल लेते हैं क्योंकि दो महीने से जादा ही हो गया होगा कुंडा अतर्रा करते करते तो अभी काफी टाइम बाद में यहां आई हूं इतना अच्छा बॉंड बन जाता है कि रहता है कि सब्लब बेटू ड्रेसिंग एक डम अटेक कर रखा रहा है सब को ठाकर की नीचे एक बार फेक रहा है एक बार ओपर रख रहा है और मैंने एक पार सिंपल से किया हुए है करके और मेकप में बहुत ना के परापर सिर्फ एक दम लाइट वाली लिप्ष्टिक और बहुत हलकर समय ने काजल लगाया हुए देट सेट गुस्सा हो होगे ना अपने हालत बिगार लिए दिखाऊं एई लड़के कहा रहे हो इनाया दीदी के पास चल रहे हैं तो कहा रहे हम लोग पेट्टू को इनाया दीदी से मिलवाने जा रहे हैं क्यों होई अजकल नहीं धीरे-धीरे ना ऐसे से करके मारना भी सीख रहा है अगर इसको गुस्ता आते हैं तो ऐसे करके पट्टे से मार देते हैं और बहुत सारे लोग ना मेरी हैरिस्टाइल के बारे में पू मम टाइमना यही वाला हेयर कट करती हूं सही लगता है थोड़े से छोटे फिर थोड़े बड़े फिर थोड़े बड़े तो बहुत बिखरे हुए भी नहीं लगते हैं और थोड़ा सारे लगता है कुछ हान निवेर्ट हुआ है हम अजड़ कि आप अजड़ कि अजड़ास बादा ले हैं जानते हैं विंटर सीजन आ गये हो और विंटर में इसकीन बहुत ही जादा ड्राइए एची हो जाती है बट इस बार नहीं होगी थैंक्स टू वाव स्किन साइंस विट्मिन सी बॉडी लोसन विंटर में कुछ ऐसा होना चाहिए जो हमारी स्किन को मौश्राइज भी करें और इस्टिकी भी ना हो मुझे परसनली बेसी और इस्टिकी डाइप के लोसन बिल्कुल पसंद नहीं है इसलिए मैं योज करती हूँ ये वाव स्किन साइंस का विट्मिन सी बॉडी लोसन ये आपको दिखा दू ये बॉडी लोसन ड्राइनेस को कम करने में हेल्प करता है और डीप हाइडरेशन देता है एंड इरिटेडेड इस्किन को सूथ करने में भी हेल्प करता है तो गाइस अभी मैं ये बॉडी लोसन लगा करके आप लोको दिखाती हूँ और इसके टेक्श्यर की बात करें तो बहुत ही ज्यादा नौन इस्टिकी है मतलब बिल्कुल भी आपको इस्टिकी फि और इसकिन डेमेज को रिबय करने में हल्प करता है एंड इसकिन को सौफ्क एंड बनाता है ये ब्लेटेड यूवर्ड अन पॉली वाले टेमेज से भी प्रोटेक्ट करता है और गैस आप लोग को बताऊं ये body lotion non greasy है and जल्दी absorb हो जाता है skin में बिना HD की fail कराए और गैस आप लोग को बताऊं ये natural active से बना हुआ है 100% vegan and gluten free है इसकी खुसबू बहुत अच्छी है तो इसमें कोई भी mineral oil, silicone, parabens और color नहीं है तो मैंने इसका link अपने description box में दे रखा है तो आप लोग मेरे link की थूँ जा करके इसको buy कर सकते हो और अगर आप लोग इनका coupon code wownature 20 यूज़ करोगे तो आपको 20% का discount मिलेगा इनकी website buywow.in पर be wownaturely अच्छी पूलेगा थिए रखायोग में वे टेस्टर रखायोग में आपकोई आपकोई खायोग करें भाव रात के साड़े नौ बज रहे हैं आप हम लोग जाने डिनर करने तो आपको दिखाऊं डिनर में क्या है मटर पनेर की सबजी है चटनी है चावल रोटी और साथ में है खीरे कराइता तो खाना भी अच्छा था प्लस साथ में बैट करके सब लोग खा रहे थे न तो एक साथ ख पांस ही है तो फिर बीस से पचीस मिनिंट तो लग जाता है घर पहुंचने में रात की साथ़े-दस बज रहे हैं अब हम लोग जा रहे हैं घर तो कैसे पहुंचते हमको ग्यारा तो बजी जाएगा क्यूंकि आधा गंटा तो लगी जाएगा उपर पहुंचते पहुंचते फिर कपड़े बगेरे चेंज करेंगे उद्दू कभी अभी शल करके इसका करूंगी सेरी लग खिलाना है कपड़े चेंज करूंगी आजा बेटू आजा कि इनाया दीदी रोई रोई कर रही थी क्या हूं तो शलते हैं अभर इधर साइड ना बहुत अच्छा लगता है इतना शादा पेड़ पौदे हैं शारो तरफ कि जिदर नजर जाएगी ना उधर हैं आपको पेड़ पौदे ही दिखेंगे हम लोग घर आ गए हैं और आते चेंज हो जाता है फिर ना वो दो तीन दिन तक उसका डिश्टर भी रहता है सोने का रूटीन कभी गलट टाइम पे सोएगा फिर गलट टाइम पे उठेगा ऐसे हो जाता है तो अभी मैं पहले सेरे लग खिला दूगी ना तो हैड लेज्ट अपना ग्यारा साड़े साड़ हम लोग खार आ गया है और आते ही सबसे पहले मैं उद्धो को सेरे लग खिना देती हूं यह सेरे लग खिना दूगे ना तो फिर वो थोड़ी दिर तक खिलता रहेगा तो उसका डाइजिस्ट भी हो जाएगा सुने से पहले लेट हो गया है पहले मैं उसको खिलाए देती हूं खैर उसने खाना भी अच्छा खासा खाली है वहाँ पनीर रोटी तो उतना जादे जरूरत नहीं है बड़ फिर भी मैं सेरे लग भी थोड़ा सा खिलाए दूँगी ताकि उसको रात में भूखना लगे पहले मैं सेरे लग खिला देते हूं उसको इसके बाद फिर मैं पप्रे एक चेंज करूंगी तब तक वो थोड़ी देर खेल भी लेगा और जो सेरे लग खिलाओंगी नो भी उसका डाइजेस्ट हो जाएगा काफी अद तक बच्चों में ऐसे होते हैं जाने से पहले काम निप्टाओं आने कि मादे भी तुरंत बच्चे की काम में ही लग जाना होते हैं जब वो अभी सोच रहेगा तब मैं फ्री फील करूंगी कि हाँ चलो अब मैं फ्री हो गई अब मैं खुद के लिए थूड़ा सा टाइम देती हूं फोन चलाओंगी थूड़ा सा लेड़ी लेड़ी ना इंज़ॉय करूंगी फोन चला करके और फिर इसी बार मैं भी सोच सब्सक्राइब, तो मैं फूर्फ के लियुक्ट हो रही थिए, कि मैं था हटे का भी रवे हो है कि ए साइसा के में रॉछा म क। बना लिया तो मैं आपेए घीडाने। उसमें रवर डाला है और अच्छे से मैं भूल लूँगी आप खुद देख सकते हो एकदम गोल्डेन प्राउन कर लूँगी मुझे न वह वाइट हल्वा नहीं पसंद है ऐसे बिल्कुल डार्क रेट कलर में हल्वा किसको पसंद रवे का मुझे तो ऐसे वाला ही पसंद है तो बस फिर इसके बाद मैंने चीनी डाला है और पानी डाल दूँगी पानी थोड़ा ज्यादा क्वांटिटी में डालूँगी क्योंकि मुझे एकदम रवा जब पक जाता है थोड़ा सा गीला गीला सा हल्वा पसंद है हल्वा पक रहा है तो मैं इसी में साथ में थोड़ आलस कर गए कि यार खुद के लिए कौन इलाइची को पहले कूठे फिर डालो तो मैंने उसको इसकिप कर दिया लाइच्ट मैं भी थोड़ा समय काजू और किसमे सौर डाल दे रही हूं हलवा रेडी है तो अगर ये वीडियो पसंद आया हुए लाइक कर देना निव हूं सब्सक्राइब कर देना बाई बाई